असलाम वालीकूम दोस्तो आज हम डिसकास कर रहा है प्राबलम नंबर 27.1 हालिडे रेजनिक क्रेन वोल्यूम तो फिफ्ट डिजन का तो इट सेज देट स्क्वेर सर्फेस शोन इन फिगर 27.3 मेजर 3.2 मिलिमेटर अच साइड इस इमर्ज इन उनिफॉर्म एलेक्टिक फिल्ड विद इस एकॉल तो 1800 न्यूटन पर कॉल्म यह कहता है कि एक स्क्वेर सर्फेस है जिसे के यह है और इसका हर एक साइड की जो लेंद है वो 3.2 म है और इसको जो है रखा गिया है एक एक एलेक्टिक फिल्ड में तो और यह एलेक्टिक फिल्ड जो है इक मेक 65 डिग्री अंगल विद इस लाइन विद इस ओन आउटवर्ड पॉ apart तो कहता है कि calculate the flux through the surface इस surface पर कितना flux होना चाहिए तो हमें given data दिया गया है जिसमें length जो है उसको हम represent करते हैं एक से 3.2 mm है जिसको हम यू लगते हैं कि 3.2 into 10 to power minus 3 meter तो electric field जो दिया गया है it is equal to 18000 newton per column और angle जो दिया गया है this is equal to 65 degree और हमसे जो required है वो electric flux है हमने electric flux को find out करना है तो electric flux को find out करने के लिए we have to use the equation electric flux is equal to a dot a और दोस्तों इसको यू लेक सकते हैं कि e a cause theta तो यहां पर हमें सबसे पहले area चाहिए कि area कितना है और पर जो है यह angle हमें चाहिए कि देखो यह electric field की direction यू है और x axis अगर हम देख ले तो x axis यू है तो हमें x axis के साथ angle चाहिए तो यह 65 है और यह जो है यहां से यहां तक जो है वो 180 है तो theta जो है वो 180 degree minus 65 is equal to 115 degree तो और area जो हमें पता है कि लंबाई जर्बे चवड़ाई तो x है तो इसका x का हम square लेंगे तो x जो है वो 3.2 into 10 to power minus 3 है तो square जो है it will be equal to 10.24 into 10 to power minus 6 meter तो यह values हम यहां पर put करते हैं तो flux will be equal to e is equal to 180 जो है वो 10.24 into 10 to power minus 6 और cause 115 तो इसको जब हम multiply करेंगे आपस में तो we will get minus 0.0078 newton meter square per column तो हमारे पास flux जो है through the surface will be equal to minus 0.0078 newton meter square per column तो this is something about this problem. Thank you.